जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पर स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो क्या DRDO failure है? तो अभी फिलहाल रिसेंट में ही ISRO को चंद्रयान थ्री के स्वरूप में एक बहुत ही बड़ी सफलता मिली है। तो सफलता के बाद कई सारे लोग और कई सारी मीडिया में यह कहा जा रहा है कि एक तरफ ISRO बहुत ही कम बजट में चांद तक पहुंच रहा है और उसके कंपैरिजन DRDO से किया जा रहा है और DRDO के प्रोजेक्ट के बारे में कहा जा रहा है कि DRDO प्रोजेक्ट देरी से चल रहे हैं और उसके अलावा कई सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट भी नहीं हुए हैं। डिफेंस अपडेट वीडियो में हम DRDO के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और इस वीडियो में हम कंपैरिजन तो नहीं करने वाले हैं कि भारत के लिए कौन सी संस्था अच्छी है और कौन सी संस्था बुरी है, क्योंकि यह दोनों ही संस्था भारत के लिए बहुत ही अच्छा काम कर रही है। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो लोग DRDO की बुराई करते हैं उनसे मैं एक ही चीज़ पूछना चाहता हूँ कि आप DRDO के बारे में जानते ही कितना हो। तो ऐसे लोग क्या करते हैं कि मीडिया में से एक दो मुद्दे को उठा लेते हैं और बाद में उसके ऊपर टॉपिक बना देते हैं और उसके बाद हमारी संस्थाओं की बुराई करना चालू कर दे हैं। इस तरह के लोगों के द्वारा जीटीआरई का जो कावेरी इंजन है उसके ऊपर बार-बार टिप्पणी करी जाती है और कहा जाता है कि एक लंबे टाइम से इस जेट इंजन के ऊपर काम करने के बाद भी कोई भी रिजल्ट नहीं मिल पाया और उसके अलावा भारत को किसी अन्य फॉरेन कंट्री का इंजन को चूज़ करना पड़ रहा है। इस तरह के लोगों को मैं यह बता देना चाहता हूँ कि जो कावेरी जेट इंजन प्रोग्राम है वो पूरी तरह से फेल भी नहीं हुआ है। तो कावेरी इंजन का जो आफ्टर बर्नर सेक्शन है उसको निकालकर ड्राई कावेरी इंजन का यूज़ किया गया है। और उसके अलावा बात करें तो जो कावेरी इंजन की रिसर्च है वो भारत को बहुत ही ज़्यादा काम आई है। इसके अलावा बात करें तो चाइना जापान जैसे देश भी अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में जेट इंजन को नहीं बना पाए थे, तो बार बार Failure का सामना करने के बाद ही वो एक सफलतापूर्वक जेट इंजन को बना पाए हैं। इसके अलावा बात करें तो अमेरिका जैसे देश को जो कि एक लंबे टाइम से हथियारों को बना रहा है उनको भी कई सारे डिफेंस प्रोजेक्ट में देरी और Failure का सामना करना पड़ा है। अब हम DRDO के कुछ रिसेंट प्रोजेक्ट्स और DRDO के द्वारा भारत को दिए गए अत्याधुनिक हथियारों के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो अभी रिसेंट में ही भारत के DRDO के द्वारा Rudram two next generation anti radiation missile का टेस्ट ट्रायल किया गया है। तो यह एंटी रेडिएशन मिसाइल 300 किलोमीटर की रेंज प्रोवाइड करती है और इस मिसाइल की रफ्तार मैक 5.5 यानी कि नियर हाइपरसोनिक है, जो कि दुश्मन देश के रडार को बड़ी ही आसानी से तबाह कर सकती है। और उसके अलावा अभी रिसेंट में ही अस्त्रा मार्क टू नाम की मिसाइल के ऊपर भी काम किया जा रहा है। अलावा बात करें तो हमारा DRDO प्रोजेक्ट विष्णु के तहत हाइपरसोनिक मिसाइल के ऊपर काम भी करा है। और खुशी की बात तो यह है कि हाइपरसोनिक मिसाइल डेवलपमेंट में अभी फ़िलहाल भारत अमेरिका से भी आगे चला है। और बीच में ऐसी भी रिपोर्ट सामने आ रही थी कि भारत और अमेरिका शायद मिलकर हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को जॉइंटली डेवलप भी कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो हमारा DRDO जॉइंटली कई सारे ड्रोन प्रोजेक्ट के ऊपर काम भी कर रहा है और उसके अलावा कई सारे फाइटर जेट प्रोजेक्ट के ऊपर भी हमारा DRDO बहुत ही तेज़ी से काम कर रहा है और इन फाइटर जेट के कई सारे सिस्टम अभी फिलहाल डेवलप भी कर चुका है। इसके अलावा बात करें तो 7000 किलोमीटर मारक क्षमता रखने वाली अग्नि फाइव मिसाइल भी DRDO के ही then है और उसके अलावा इससे ज़्यादा भी एडवांस तरीन मिसाइलों के ऊपर अभी फिलहाल DRDO काम कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि DRDO के प्रोजेक्ट में देरी नहीं होती है, तो कई सारे गलत डिसीजन की वजह से DRDO के प्रोजेक्ट्स में भी देरी होती है और Failure भी होता है, जिसका ब्लेम डायरेक्टली DRDO पे लगाना बहुत ही बुरी चीज़ है। इसके अलावा बात करें तो DRDO अगर नोटम भी दे देता है तो चाइना अपने स्पाई शिप को भेज देता है कि DRDO कौन से खतरनाक मिसाइलों का टेस्ट करने वाला है। DRDO के बारे में जो भी लोग बुराई करते हैं उनको सिर्फ एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि पहले आप DRDO के बारे में पूरी जानकारी ले लो, बाद ही DRDO के बारे में कुछ कमेंट करो। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।